जय बिहार और नमत्सकार मेरे बिहार के सारे सिक्षक सिक्षकाओं भावी मेरा बैक्ग्राउंड पीछे बदल गया है और पीछे जो है उच्छ न्याले पटना जो है अब आपको मेरे बैक्ग्राउंड में दिख रहा है बिहार सिक्षक भरती के सापेक्ष में इसका मतलब ये है कि आज जो है मैं आप लोग को बिहार सिक्षक भड़ती के नयालाय से जुड़े बहुत ही बीसे इस मामले जिसमें जो है अब जो है ओनिबल हाई कोट के टेबल पर ये केसिस जा चुके है मैं आज तक इस वीडियो को इसलिए नहीं बना रहा था क्योंकि मैं आप लोग को निरास्त नहीं करना चाहता था या फिर जो साथी मन लगाकर जीजान लगाकर आप तयारी में लगे हैं सरकारी नौकरी के उनका होसला तोड़ना मेरा मक्सद कभी नहीं है क्योंकि एक लाग सत्तर हजार घरों में दिया जलेगा अगर इसमें नौकरी मिलती है और वो भी अगर बिहार के लोगों को हमिले तो बिहार के एक लाग सत्तर हजार सिक्छक बनेंगे सरकारी इसलिए जो है जब कोट केस की बात तमाम पहलों पर आ रहे थी और लगातार मुझ पर दबाव बन रहे थे मैं आपको बताता हो कि मैंने सिर्फ एक केस फाइल किया हाला कि मेरे पीछे बहुत सारे रिमर्स लग रहे है कि मैंने ही सारे भरती के उपर केस किया ये गलत बात है मेरी टीम ने सिर्फ एक केस किया है और उसमें भी हमने भरती रोकने की मांग जासा कुछ नहीं किया था हमने सिर्फ एक केस किया लेकिन ये जो बाकि केसिस आगए है जिसमें सीधे-चीधे भरती को रोकने की मांग की गई है और वल कोट ने केसिस एक्सेप्ट कर लिए है सुनवाई की डेट मुकरर हो रही है तमाम पहलों पर आपको आज जनकारी देंगे बहुत सरे साथ ही अब इसमें परिसान है क्या ये भर्टी फंस जाएगी क्या एक्जाम नहीं होगा क्या चीज़े बिगड जाएगी पूरी तरीके से हमारा तयारी खराब हो जाएगा या फिर वो साथ ही जो अन्य राज्यों के हैं उनकी उम्मीद है कि क्या हमें सामिल किया जाएगा किसी तरीके से वो जो सवाल आ रहा है या फिर जो नियोजित सिक्षक और जो अन्य समाने सिक्षक हैं बराबरी का मौका माँग रहा है कि पहले हमें नियोजित किया जाए, और बात भी सरकारी टीचर का एक्जाम लिया जाए, हमें भी पहले मौका दिया जाए, तीन attempt को लेकर के बाद है, जो सूपर टेट के साथ ही अलग से केस कर गया है, और अखिल भारतिय बीट संगी ने जो अपनी तरफ से केस कर दिया है यह तमान केसे जब हाई कोट के टेवल पे आज आए हैं इन सब के बारे में अब जो है इसलिए मैंने वादा कम से कम केस टेवल पे चला जाए फिर मैं आप लोग इसकी जनकारी दूँ मैं जिस केस के बार 22 की अगर आप देखे तो उसमें 44,000 6-8 के पद खाली दिखाए जा रहे हैं तो अभी यह पद कहां चले गए और 6-8 के पद कहां चले गए और उनके वहां के भरती का वहां के बच्चों का क्या होगा भविश्य यही एक हमारा केस था जिसको लेकर के हमने लड़ाई लड़ हुई जब मैं पटना गया था तो कहा गया था कि 6-8 की भरती आएगी अलग से हम देंगे लेकिन अभी तक दिया नहीं और बाद में आने चाहिए भी आगे तो बस हमने एक केस किया लेके यहां पर वीडियो को सुरू करने से पहले ही मैं आप लोग को कुछ ऐसी चीज़े दिखा देता हूँ यह जो नियूज आर्टिकल आप देख रहे हैं यह देखिए बिहार में निकली सिक्षक भरती दोड़ने लगे यूपी के विरस्कार यूपी के जो बच्चे हैं वो अनिवल हाई कोट में बाहरी राजियों को भी मौका मिले सारे राजियों को बिहार मे इस मामले में ॉनिवल हाई कोट में केस कर चुके हैं जी हां कर चुके हैं और इसकी बिड़ेट मुकरण हो गई हैं शाथ ही जो नियूझीट सिक्षक जो सूपर टेट के साथ ही हैं वो उन्होंने भी एक केस फाइल कर दिया कि हमें पहले मौकात दे धिया जाएं इसके कहा गया है कि पहले हमें नियोजित किया जाए और बाद में सरकारी टीचर ना जाए जिसकी जो है ये जो है ये अकनोलेज्मेंट मुझे मिली है तो तमाम ये जो cases आ गए हैं अब इसको लेकर परिसानियों का सबक बनता जा रहा है इस बीच में अब इसके बारे में ब्रीफ डिसकस करेंगे क्या क्या चीज़े हैं कहां कहां मामला फंस रहे आप लोग को ये जानकारी भी हो जाएगी और आप लोग को सही सठीक समझनी भी आ जागा लेकिन इन सारे पहलों से पहले बहुत सारा जो एक सवाल आ रहा है आप लोग का कि क्या पढ़ाई छोड़ दें देखिए पढ़ाई आप मत छोड़िये क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं कि पढ़ाई छोड़मा आपका सोलीशन नहीं है क्योंकि देखिए बज़े इसलिए आपको तयारी करनी ही और सारी केसे के बारे में बात करूं इससे पहले मैं आप लोग को एक और बात बता जाता हूं कि अगर आप लोग जी जान से सच में तयारी में लगे हैं तो आप लोग के लिए कीरन पॉब्लिकेशन एक बेस्ट बुक लेकर के आया है जहां पर आप लोग जो हैं अपनी तयारी को धार दे सकते हैं देखिए इसमें जो नियमावली बनाई गई है नियमावली के आधार पर आप लोग को पता है कि तीस वही के नियमावली पे किरन पॉब्लिकेशन ने बनाया सीथ-सीदा जिसमें 9 से 10 में आपको 80 प्रस्ण प रहे बनाकर करके दे दिया है इसके जूसरीआ आप अपनी तयारी को पूरी तरीके से धार देकरकर और अपने को अच्छे से अच्छा नंबर स्कूर कर सकते क्योंकि 120 नंबर का कोश्म है और यह सिर्फ एक प्रक्तिसर से से आप कवर कर सकता है लिंक्स मैं आपको डिस्कु में अन्य राज्यों को भी दे जाए और उसे संबंदित में आप लोग एक चीज दिखाता हूं देखिए बहुत सारे लोग बहुत सारी बाते कहते हैं लेकिन कानून का अपना समझने का तरीका होता है कानून अपने तरीके से समझता है चीजों को कानून कभी दूसरे के तरी लेकिन मैं बाहर बार आप लोग को यह कहता हूं कि बिहार और उत्तर प्रदेश की जोगराफी कुछ अलग तरीकिक है इसके बहुत सारे लोग बाहर के राज्यों में बड़ी संख्या में नौकरी करते हैं और वहां के राजसुपे भी अपना योगदान देते हैं वहां भी क ऐसे ही एक केस में जब सिख्षक भरती जो आई थी और 6500 की तो उत्तर प्रदेश हाई कोट ने पूरे फैसले को प्रट दिया था सरकार के और कहा था कि नहीं सारे राज्यों को मौका देतो और वह हुआ सारे राज्यों के लोग इसी ग्राउंड पर उत्तर प्रदेश के ज विद्यार्थी होने के नाते मुझे समझ तो है कि यह मामला कहा था रहा है लेकिन मैं अभी आप लोग को बस यह कहूंगा कि आप अपने तयारी की जिए दूसरा जो केस फाइल हो गया जिसका आप यह देख रहे हैं जिसका है मेरे पास जो रितिका केस लड़ रही है हमारी आपके पास नौकरी है और दूसरा कि उनके पास जो है आप त्यारी करते हें अगर नहीं वा तो कोई भरती नहीं है इसमें यह मांग है कि भी यह नियोजित हमें पहले की जिए और बाद में अब एक्जाम लीजिए समाना उसर दीजिए हमारा जो केस है 6-8 का वो केस बस यह है कि भी यह 6-8 का पद गया कहां दो साल पहले 44,000 पद खाली था और आज एक दम किझ हम जीरो हो गया आपने भर बीच में देन हैं कि नया कुछ किया नहीं है कुछ अलग तरीके से लिया नियोजित रिचर लिया तो फट भर कैसे हैं परमोसन आपने दिए नहीं है तो फट भर कहां से ख़는 और अगर पद नहीं भरे हैं तो 6-8 के 44 भरती कहां गई हमारा ये मांग लेकिन इस मामले में देखे इन सारे किसस में इस नुमावली को इस बहाली को इस परिक्षा को रोकने का मांग किया गया है इन सारे किसस में एस्टेक की मांग की गया है लेकिन हमने इस भरती को रोकने की मांग नहीं की है हमने बस ये कहा है कि 6-8 की जो भरती है वो आप पद लाकर के चवाली से दे दिए उस पर चाहे तो नया विग्यापन जारी कीजिए चाहे तो आप जो है उसके अंदर जो है इस ही में सामिल कर ल और यहां से जब मैं 1,5,5 लाग लोगों के बीच में जाता हूं तो मैं यह जरू सोचता हूं कि 1,70,000 घरों में दिया जलेगा जब यह इकजाम पूरा होगा इकजाम पूरा होगा नौकरिया मिलेंगी बहुत सी लड़कियों को बहुत से लड़कों को और ऐसी स्थिती में क्या मुझे इस भरती को रोक देना सही है इसलिए मेरी आत्मा हिल जाती है इस बात को सोचते हुए तमाम जबकि इस सरकार में जान बुचकर ऐसी निमावली बनाई है मैं बहुर बहुर कह रहा हूं जिसमें कि यह भरती फसे इतने पेच इतने ट्रिक्स लगा दिये हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं है और उपर से सीटेट 23 वाले अलग से केस फाइल कर रहे हूं पता ना मैं आपको भूल गया कि यह हमें भी सामिल करो इस भरती में जैसे बीएट को सामिल कर रहे हैं बच्चे बिएट का एक्जाम देने वाले उनको सामिल करो यह सीटेट का मामला अलग है, seated का मामला अलग है, seated एक eligibility होती है, इसके बीना आप teacher बनने ही सकते हैं, आपकी योगिता ही प्रमारीत नहीं होती है, उसके बीना आप teacher कहलाने के लाइक नहीं है, यह होता है, तो बीना उसके आपको कैसे सामिल के जब तक आप या तो beat it या फिर seat it ना करें जबकि यहां मामला एक और है कि beat it चार साल से नहीं हो रहा है तो बच्चे क्या करेंगे भाई तो तमाम ऐसे cases है 19 जून court case को लेकरते हैं बहुत बड़ी update होने वाली है आप सब लोग चैनल से जुड़े रहिए सब्सक्राइब पर के रखिए जैसे ही जनकारी आएगी मैं आप लोग के बीच में एक बार फिर्थ से आऊँगा और तमाम प्रेज़बों पर आप लोग से बात करूँगा बीच में जो भी case से related development होता है वो मैं जरूर बताँगो लेकिन आप अपनी पढ़ाई कटे रहें किसी भी तरीके से अपनी पढ़ाई को रोकने का कोई मतलब नहीं प्रणाव